इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राख है तो कहीं धुआ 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 क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहां पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पढ़ेगा मनेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मनेहंगा पढ़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है कारण बाके लिए का काल साइव. कर दो को घांक सकते कि अ व जो आपट्रोनीख अंच चीजश खेलमेध औरosen सब्सक्राइब दो सब्सक्राइब से अप्लेफून झाल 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 करें कर दो झाल तेक है झाल सिपन झाल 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 मिरिश्टर मल्लिक आपसे कुछ जरूरी बात करना चाहते हैं अभी नहीं वो आपके सिर्फ पांच मेंट चाहते हैं सर कहाना अभी नहीं कराफड़ जरूर जरूरी नहीं करें झाल मिर्व अभी नहीं करण चाहते हैं करण तुम झाल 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 जै बजिरंग बडी रामभक्त हनुमान की जै झाल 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 बाप बाप कर एंदा अरे कि अँन था कर रहां। कि एवरीवडी पंच क्या देख रही हो कुछ नहीं यार मेरा बॉइफ्रेंड फोन कर रहा है आज भी लेटा है मास्टर जी आपने मेरी दीदी को बुलाया था ना वो देखे वहाँ आई है नमस्ते मास्टर जी देखे आपका भाई ठीक से क्लास नहीं आता आता है तो एक्सरसाइज नहीं करता एल्थ इस वेल्थ ऐसा कहा जाता है बोडी फिट रहेगी तो माइंड ट्लियर रहता है माइंड ट्लियर होगा तो ठीक से पढ़ाई कर पाएगा आपको उसे समझाना चाहिए हाँ समझा दूँगी अच्छी बात है मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि आप क्या सोच रहे हैं वो अगली है और मैं प्रीटी हूँ आप ऐसा ही सोच रहे हैं ना वो क्या है ना मेरे पिता जी का बिजनेस जोरों से चल रहा था तब मैं पैदा हुई थी इसलिए मैं प्रीटी हूँ उसके बाद मेरे पिता जी को लॉस होने लगा तब पैदा हुआ मेरा भाई इसलिए सर वो थोड़ा अगली है सा सा सौरी सर फोन पर बात कर रही थी मैं दिनेश की बहन हूं सर मेरे भाई के बारे में आपकुछ बताने माले थे न सर मैं बताती हूना तुम्हारा भाई ठीक से क्लास नहीं आता आता है तो exercise नहीं करता हेल्थ ही ज़ेल्थ ऐसा कहा जाता है बॉडी फीट रहेगी तो माइंड क्लियर रहता है माइंड क्लियर रहेगा तो वो ठीक से पढ़ाई कर पाएगा, करेक्ट ना सू? और कुछ कहना चाहते हैं सू? नहीं, और कुछ कहना चाहते हैं सू? सू? सेम पेंच, सेम कलर मैंने भी ब्लू ही पेन है एई! अपनी शकल देखी है कितना से एकसी शौट था? जेटी का है और देख रही हो 2020 मैच ये सब बैड है पिट को कासी में छोड कर आना चाहिए था इसलिए तो बच्चों के साथ क्रिकेट खिलना छोड दिया है अच्छी बात है गल्दी से भी बाहर मत निकल जाना क्यों? लोग देखेंगे तो पागल समझेंगे जैसी सास वैसा दामाद चुप चाप खाना खाओ एई कॉलेज के पास वेट करने को कहा था ना और तुम यहाँ खाना खा रही हो मैं वेट कर रहे थे तुम नहीं आए हलो बोलो कौन है वो टीच में कुंग फू कराटी सिखाओ मास्टर जी कराटी सिखाओ ठीक है ठीक है पहले गुलाटी मार के दिखाओ मतलब बंदर जैसी पल्टी यह क्या चल रहा है मास्टर असलिए मास्टर आप थे है तुने मुझे बेवकूब बनाने की कोशिश की छोड़ूगा नहीं मैं मास्टर क्या रहे बच्चे को क्यों बनातुने मास्टर जी इसन यह कहके क luxury बनाया की यह का मासटर यह तो गुस्टा तो आना आस्टर, आपको मुझे पूरा कराटे सिखाने की जरूत नहीं है, आप मुझे सिर्फ बाएं हाथ का कराटे सिखा दीजिए, इस बाएं हाथ से जब मैं उसे मारूं आना, तो गुदली गोपाल साफ हो जाना चाहिए, उसने मुझे बहुत बड़ा धोका दिया है, ये गुद पदले शिक्षा के तौर पर नया जीवन जीने के लिए सरकार मौका दे रही है, और वो नया जीवन जीने के लिए जीवन्यापन और काम करने के लिए सरकार उनको थोड़ी सी जमीन भी दे रही है, हम भी ना, किसी भी तरह से हाथ जोड़ के गुंडों के गुरूप में च कि सरेंडर कर लेंगे आप मुझे अपने गृप कर लीजिये प्लीज तुम दोनों हमारे गृप में शामिल होना मुझे प्यास भी लेगी थी पीने के लिए नहीं है तो फिर किस लिए या त्यार है चलो टहलते हुए बात करते हैं अच्छा मुझे ये बताओ कि तुम लोग हमारे ग्रूप में क्यों शामिल होना चाहते हो वो सुना है कि आप जैसे लोगों को सरकार एक नया मौका दे रही इसलिए बास हमने सुना है कि आगले हफते आप सरकार के सामने सरेंडर होने जा रहे हो हलका हो गया अब तक आपने अपने जीवने में बहुत सारी मार काट की है ना आप जो काम कर रहे हैं अगर हम भी उसमें शामिल हो जाए और ऐसा हम पुलिस को जाके कह दे तो सरकार हमे लाखो रुपय और जमीन देगी बॉस उस पे आपके नाम का एक चोटा सा फाइस्टार होटल खोल के हम मरने तक आपकी फोटो की पूझा करेंगे सर तुम लोग रुको मैं बुलाता हूँ बुलाता हूँ अरे क्या तुम लोग यहां तमाशा देखने आयो वहां लोटा लेकर क्यों खड़े हो जल्दी पास आओ सुनी आपने मेरी दर्द भरी कहानी अब तो सब कुछ पता चल गया ना है तु फिर से यहां कैसे आ गया मास्टर जी कहा चले गए तुम जब धो रहे थे ना तब ही मास्टर चले गए क्या तो ही अभी बन्यू है आ मैं यूँ वाइम सी ए कराटे चेंपियन्शिप के लिए अपना नाम दिया है तुने नहीं दिया है क्यों क्यों क्या ऐसा सवाल मत पूछ तेरी इतनी हिम्मत कि तुने अपना नाम दे दिया तु मुझे चैलेंज देना चाहता है अपना नाम वापस ले ले नहीं तो चलने के लिए तेरे पैर नहीं रहेंगे अब तक तो नहीं दिया था मगर आप जरूर दूंगा सर को मेरी बात समझ में नहीं आई मास्टर मास्टर बैक केक तो ठीक है फ्रंट केक में थोड़ी प्रॉब्लम है आप दिखाएंगे कैसे करना है यह कोई बड़ी बात नहीं है यह देख इस तरह नहीं भाई एसे एफ DOंक की यह दोड़ी आप परहारे कि झाले है हुआ हर एाँ खार सा वड़ियत सका सकता हुआ। थाँ खाँ गुआ घाँ खाँ हाँ खाँ ते खाँ अप्रूटे ही लाकटी है? अप्रूटे ही लाकटी ही लाकटी है? मेरी टांगे काटके तुम यहां तो जीच जाओगे लेकिन वहां नहीं जीत पाओगे वहां, ओलिम्पिक्स में, इंटरनेशनल लेवल पे ये तुम्हारा गोल होना चाहिए मैं तुम्हारी टांग खीचू तुम मेरी टांग खीचू इसलिए हम अपने देश के लिए ब्राउन्ज मिडल भी नहीं ला पाते हैं ठीके छोड़ो, क्या तुम्हें गटस है इंटरनेशनल लेवल पर कंपीट करने का मैं तुम्हें ट्रेन करूँगा बिना किसी लक्ष के जिन्दा रहना हाथ पे हाथ धरे बैठे रहना इसका कोई अर्थ नहीं है सपना बड़ा होना चाहिए सर, एक बार कह दिजे कि आपने हमें माफ कर दिया है इंसान को जब खलती का एसास होता है तो किसी से माफी मागने की कोई ज़रूरत नहीं राम भक्त हनुमान की जय लिजे सर ठैंक यू चुरूरत बचाँ चौरूरत लगा है तुने मेरी बेहन के जिंद्गी बरबात की वहँ अवि मासंबि दिखा कर तू कॉर भाई मैं हू कुरूपलित उन्डा टोल तुकाराम समझ घया ऑब करने को तेशा के जब लोगा फ़िए जबते उसके शकल करने का पतलब है क्यों है कि तोछ जबने नहीं परम बाद कर सके गण्यार केलि esager चल यऀ विश्वास पर उसने अवी तक बच्चे का नाम भी वहाने जाने जाने वाला हरे अब तुभी बता मैं तेरा क्या करूं पतानी उसे किसने वह संबी खिला दी और तुम मेरे पीछे पड़ाए तुझे तो प्लीस आ रही है इसलिए मैं तुझे अभी छोड़ रहा हूं अगली बार तु कहीं भी मिल गया ना तो तुझे बता दूगा कि मैं क्या हूं तेरे ट अगर आपने उस दिन मेरा पूरा फ्लेश बैक सुना होता ना तो आप मुझे इस तरह से नहीं मारते फ्लेश बैक की कहानी बहुत दर्द भरी है कहो तो सुना दू सुनाई देता हूं हिए क्या है भाई हथियार रखने को कहा तो लोटा रख दिया हथियार बोलकर मेरे हाथों में लोटा ही पकड़ाया घया था अब इसका क्या करूं तुम ही रख़ो मैंने दो घरों में खुश के सोने और पैसे चुराए बस इतना ही इतने के लिए लेंड नहीं दे सकता हूं 20,000 लो और जाकर कोई दुकान खुल लो तुमने क्या किया इस लड़कियों की जिंदिगी बरबात की बापरे बरबात किया तो ऐसे बोल रहे जैसे उन लड़कियों की जिनके आबात की हो बाई अजीव है यह बड़ा अपराद है फिर भी यह सामने आकर अपने गलती मान रहा है बीस एकड़ जमीन और दोला कैश इसे तो अरे सुना भाई अगर चोटे मोटे गुना माने ना तो यह 10-15,000 देकर मंदिर के सामने चोटी सी फूल की दुकान अरे बापरे ऐसा क्या तो पिर हमें क्या बोला है बड़े बड़े अपराद बताएंगे तो बहुत सारे पैसे मिलेंगे बहुत सारी समीन भी मिलेगी हां नेक्स्ट अच्छा बताओ तुने क्या किया है भाई कह दो इन से तुमने दो तीन लड़कियों को बरबाद किया है यह क्या कह रहे हो प्रूफ क्या है पेपर में आया था तुम जूट बोल दो ऐसा क्या हूँ ठीक मैं बोलता हूँ खुरुपल्ली तुन्डारम तुकराम की बहन को मैंने मौसम में दिखा कर उसकी जिंदगी को बरबाद रजकाए चपरास गली में तुमने तरकाटा था बोल दो बाई धी गुदरी ऐसा मैंने कब किया था पीपर में आया था तुम बोल दो ऐसा क्या वाँ यहू चपरास पल्ली में चकली चंद्रा का सर काट कर उवा टाकिच में उसे लटका कर हर दिन चार शो चलाए थे वह पोस्टर भी मैंने लगाया था और कुछ और क्या इत्रा कमें क्या किया है अभी तक जहां जहां बॉम ब्लस्ट हुआ है ना सब हमारे भाई नहीं तो किये इटेल्स इसम सर मैंने इतने बड़े-बड़े कांड कि मुझे कोई इनाम नहीं मिलेगा क्या फिर भी तुम आकर सरेंडर कर रहे हो इसके लिए तुम्हें पांच एकड जमीन और पांच लाग रुपा सर चेक देंगे या कैश सर आप पैसा चाही जैसे दें लेकिन जो आप जमीन मुझे किया है सर ठीक है ठीक है पांच जार तुम्हें दे रहा हूं बस्टॉप पर जाकर मुंगफली बेट अरे यार सर बॉस के बाहर आने तक मैं उनके पैसे और उनकी जमीन का खयाल रख सकता हूं ना वहां के तो ठीक है भाई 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 मुझे माफ कर दो भाई अठु धोक अठुबान भी मुझे माफ नहीं करेगा नहीं भाई सब मेरी गलती है सब मेरी यह गलती है और इसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए आपके साथ जेल में आना चाहता हूं वाई तो भी अंदर आई जा मैं तुझे अच्छा सबक सिखाऊंगा तो आ जा वह पुलिस वाला नहीं तो ठीक है घुद्ली आजा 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 यह वा था मेरे साथ मास्टर जी यह तो मास्टर के अबाद नहीं है अब मैं तो पुलिस के जाने का इंतजार कर रहा था तुझे में आजी ती कीमत नहीं चुरूगा हालो पीछे ना ना लुक्तिस्ताइब से कि आजा ना रपको भाद वापस पीछे चली जाओ पीछे चली जाओ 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 आरि बात फुरो are you all right same page same color यह क्या तुम करना खलत बात है तंगा हुआ कपड़ा निकालने गई तो मेरा पैर फिसल गया और मैं भी टंग गई अब आप अपने दिल में क्या सोच रहे हैं मुझे पता है क्या सोच रहा हूं इतनी सुंदर लड़की को आज अगर मैंने नहीं बचाया होता तो लाइफ ल रहा है ना आपके दिमाग में किस किया किस किया मेरे घर में घुझकर मेरी पोधी को किस किया क्या का आप में रियक्शन तो बहुत अच्छा दे रहा है अगर उसकी कमर से आथ अटा दिया तो और अच्छा होगा यह क्या चल रहा है इस तरह से घर में घुझकर इस तरह की ह देखो बेटा हमारा खांदान बहुत इजददार खांदान है मुझे देखकर डिसाइड मत करो हमारा परिवार संसकारी परिवार है तुम्हारा नाम क्या है बेटा मैं बताती हुना अभी मन्यू क्या करता है कंप्यूटर सर्विस करते हैं इनकी सेलरी मतली 40,000 रुपे हैं 4500 घर का भाड़ा 6000 के आसपास घर का खर्च बाकी का पूरा बैंक में दम दारू ऐसी कोई बुरी आदत नहीं है सुनिये अगर हम लोग भी ढूंटे तो इतना अच्छा लड़का नहीं मिलता जल्दी से इस रिष्टे को पक्का कर देते हैं मुझे लगता है हमारी बेटी को भी वो पसंद है यह कैसी बात कर रही हो लड़का अच्छा है या बुरा है यह देखना तु चाहिए ना मैं ऐसा सोचती तो तुम दामाद नहीं बंदे दुश्वन कहीं भी नहीं बगल में है क्या मतलब इसका अट एंपायर कहीं और नहीं यहीं पर है जटके मत मारो मुझे तो पसंद है अगर हम सिट्विशन को थोड़ा रिवाइंड करके देखें तो बंदे में स्टाइल तो बहुत है ठीक है वेटा हम तुमारे घर आकर सारी बाते कर लेंगे मैं नंदिनी और कहां कहां ले जा रही हो मुझे चलो ना बता दी हूं क्या दिखा रही हो तो हां आज मदस्डे है तुम्हारी मां जैसे तुम्हारी देख भाल कर दी ठीक उसी तेरा मैं भी कोशिश करूंगी थैंक्यू यह थैंक्स वैंक्स छोड़ो चलो कम बैठ जाओ यह कॉफी कब बना ली तुम्हें विर दिल में मचा रहार चल तुम्हें तुम्हें नशा तिल ना कर दो कर दो कर दो अपने मा की आता गई मैं कुछ भेकरू तुम्हारी मा की जगा नहीं दे सकती मगर एक बात बताना चाहती हूं तुम्हारा कोई नहीं है ऐसा बिल्कुल मसोचना हूं तुम हमेशा मेरे दिल में रहोगे अब हम शादी करने जा रहे हैं एक्सपेक्ट नहीं किया था नहीं तो फिर मेरे पिताजी जब पूछ रहे थे खामोश क्यूं थे आं ताकि तुम मेरे जैसे लड़के को मिस ना कर दो अहां नौट बैड हां अंकल आंटी की चेन थेंक्यू गुड गर्ल अच्छा बता आंटी के गले से चेन गिरा वो तुमने कब देखा आंटी हस रही थी तो अच्छी दिख रही थी इसलिए मैं उन्हें देख रही थी तभी चेन गिरी थीक है तुमारा नाम क्या है पारवती कौन से स्कूल में पढ़ती हो अभी तक तो नहीं पर मुझे स्कूल जाना है और आई एस बनना है वेरी गुड किसके साथ मैं आई हो तुम मा के साथ आई हूं ओठीक है अंकल को एक पपी दोगी ठीक है मैं चलती हूं बहुत क्यूट है ना अंकल मुझे अंकल मुझे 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 यह अपना देश है यह अपना देश है लक्षमी पारवती पापा है लक्षमी किदर आप आज़े बटा है सब लोग हाँ जोड़ो पापा आप यहाँ जोड़ो पुझो क्या हुआ अपनी पारवती को सेवी स्कूल में सीट मिल गई है ऐसी बात है अभी मैं स्कूल से या रहा हूं इसा क्या इतना बड़ा स्कूल है उसमें एडमिशन कैसे मिल गया यही तो मैं भी समझ नहीं पा रहा हूं क्या हो नहाजार लोगों ने अपलाई किया था और सिर्फ सौ लो सब दिला देंगे यह लिजिए मुझ मीठा कर लिजिए पिदा जी क्यों जी बड़ा स्कूल कह रहे है पैसे कितने भरने होंगे डोनेशन और फीस कुछ बहुत ज्यादा नहीं है यहीं कोई 120,000 बढ़ने होंगे हम जो कमाते हैं वो पेट बरने और भाड़ा बरने में ही खर्चा हो जाता है वो मुझे नहीं पता लक्षमी अपने बैटी को अपने जैसा नहीं बनाएंगे बड़े स्कूल में पढ़ाई करेगी है सेट जी मुझे बच्ची का स्कूल फीस भरना है जरा सोच समझ के दे दीजे सर निव एडमिशन है सिर्फ पच्छी सजार लेकर आया है इतने कम पैसों में बच्ची का एडमिशन कैसे कर सकते हैं और बाकी पैसे बाकी का मैं 15 दिनों में भर दूंगा सर यह सम नहीं चलेगा पता है स्कूल में सीट पाने के लिए डेर लाख वन टाइम पैमेंट करने के लिए बाहर बहुत लोग खड़े हैं तुम्हारी बच्ची बहुत खुश नसीब है जो इस स्कूल में इसे सीट मिला यह हम जानते हैं सर तो अगर आप थोड़ी महरबानी करें तो ठीक है ठीक है एक तो बच्ची को साथ मिलाया है मुर्ती इन्हें 15 दिन दे दिजिए पैसे दिये तो ठीक है नहीं तो बच्ची को घर भेज देंगे समझ गया ना सुनिये जी बाकी की फीज हमें इन तीन दिनों में ही भरनी होगी स्कूल से पारवती के टीचर ने बुलावा भेजा है मुझे इस बारे में बहुत चिंता हो रही है अपना मिस्तरी मलिंगा है ना हां उसने पचास हजार का चेटफंड भर रहा है उसने मुझे कल घर बुलाया है और बोला है कि वो पैसे मुझे देदेगा मैंने मैंने पांच हजार देकर के करजा पूरा कर देंगे पांच हजार रूपे आप कैसे चुकाएंगे वागवान है ना उजड़ा देगे लेकिया ठीक है अम नमस्षिवाय लक्षमी मैं भी मलिंगा की पास जा रहा हूं ठीक है हमारा कम हो जाना चाहिए रक्षा करना भग्वाल मोबाइल कहा है अरे मलिंगा कही है नमस्ते मलिंगा भाई हम अभी आप ही की बात कर रहे थे सौ साल जियेंगे आप भाई यह क्या कह रहें आप एज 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 क्या हुआ अच्छानक क्या हुआ पता ही ना बलिंगा भाई ने बोला कि फंड चलाने वाले पैसा लेकर भाग कर आप क्या करेंगे लक्षा हमने क्या पाप किया है जी हमारे साथ यसा क्यूं होता है एजी अब फीस बने के लिए सिर्फ दो दिन ही रहे गए हैं कहीं दूसरी जगा पूछ कर देखिए मोबेल कहा है यह ली जी नमस्तिय सर मैं चंदू कारपेंटर चंदू सर सर थोड़ा अरजेंट वो पैसों की कुछ ज़रूरत थी मेरी पहचान में जो लोग हैं उनकी पास उतने नहीं है बच्ची की फीस भरनी थी बस आप ही मेरी मदद कर सकते हैं सर मता मत कीजेगा सर हो जाएगा ना सर ठीक है सर मैं चलता हूं लक्षमी बाई टाटा सोजा पारवदी कब तक आएंगे पापा वो आ जाएंगे बेटी पर सब ही ऐसा ही बोले थी आज पक कहा जाएंगे वो सोजा ए बी सी दी ए ए फ जी ए चाए जी के लो मैंनो पी लो मैंनो पी क्यों जी अब कहो रहे थे पच्ची सो रही है कहा था पैसे लाने जा रहा हूं जब भी मैंने फोन किया कहा आ रहा हूं मैं आज दो दिनों के बाद आ रहे हैं इतने दिन कहा थे आप ऐसा लाने गया था हो गया बंदबस्त अरे बापरे इतने पैसे कहां से मिले को रास्ता नहीं था तो कुछ बेच कर आया हूं क्यों के आप दे क्यों के आप दे क्या हूं क्या हूआ वाओ आओ यह यह पत्ती क्यों लगी हुए यह पारवेती के फीस बंदे के लिए यह यह अपने किटने बेच कर आए हैं पिता जी ये भगवान, ये क्या क्या चंदू, ये क्या क्या, ये तुने क्या क्या, ऐसा क्यों क्या चंदू, तेरे लिए मैं मर गया था क्या, एक बार तो मुझसे पूछ लेते, क्यों क्या ऐसा, ऐसा क्यों क्या तुमने बेटा क्यों क्या ऐसा, एक किड्नी काफी होती है जीने के लि इस बात का मुझे बहुत गर्व है बिटा, मैं बहुत भाग्यवान हूं बिटा चंदू जॉनी, जॉनी, येस पापा, इटिंग शूगर, नो पापा, टेलिंग लाइस, नो पापा, अपन्यमाद, हाँ, हाँ, हाँ मैडम, प्रिंसिपल साहब ने कहा है, कि पारवती को आफिस में लेकर आओ, पारवती, इनके साथ जाओ, तुम बाहर क्यों बैठियों, बेठी, आपके आने तक मुझे यहां बाहर बैठने के लिए कापा, आपने पैसे भरे किया, सर, तीस हजार लेकर आया हूं, कितना बैलेंस है इनका, 95,000, सर, और बाकी पैसे, सर, वो, है या नहीं है, नहीं है, सर, एडमिशन कराते वक्त क्या बोला था आपने, 15 दिनों के अंदर पूरा पैसा मैं दे दूँगा, या दे न, अब क्या, मैं आपकी बेटी के लिए पैसे भर कर उसे पढ़ाऊं, ओ, नहीं, ऐसा नहीं है, सर, थोड़ा और समय दे दीजे, तो भर दूगा, देखिए, महिने महिने पैसे भरने के लिए, ये कोई टीवी फ्रिज का शोरूम दिखता आपको, ये स्कूल है, पैसे नहीं है, तो ऐसे स्कूल में पढ़ाने का सपना क्यों देख रहे हो, शेहर में तुम जैसों के बच्चो के लिए बहुत सारे स्कूल है, इसे वहाँ पढ़ा सकते हो ना, हमें परशान करने के क्या जरूरत, बच्ची सुन रही है सर, ऐसे मत बोले, सुनो, पैसे दो और पढ़ाई कराओ, मैं यहां का बॉस नहीं हूँ, मुझे भी ऊपर जवाब देना पड़ता है, अभी जो केंपस डेवलेब्मेंट 5,000, ट्रांस्पोटेशन 14,000, बुक्स के लिए 5,000, युनिफार्म 6,000, कंप्यूटर 8,000, इसके लाबा बिल्डिंग फंड 9,000 मिलाया, तो टोटल 95,000 बाकी है, बिल्डिंग फंड मतलब, आते वक्त आपको नई बिल्डिंग बन रही है, नहीं द गलती हो गए सर, हमें माफ कर दीजे, सर, बस एक हफता दे दीजे, पूरी फीस भर दोंगा सर, सिर्फ एक हफता, एक हफते में भर दोगे ना, जी सर, तो तभी अपनी बेटी को लेकर आना, हम इसे रख लेंगे, अब जाओ यहां से, सर, इतने दिनों में बच्ची पढ़ झाल झाल स्कूल जाने के लिए पैसे परने पड़ेंगे, पापा, हमारे पास पैसे नहीं हुए तो, उन लोगों ने आप से क्या-क्या बोला, मुझे अच्छा नहीं लागा, उससा बाद है, पापा, मैं कल से स्कूल नहीं जाँगी, पापा, जाँगी, आप इस तरह क्यों रो रहे हैं, हमें हिम्मत देने वाले आप ही है, अगर आप ही तोड़ गया, तो कैसे चलेगा, पारवतिक अगर इस स्कूल में नहीं हुआ, तो कावर्मेंट स्कूल में पढ़ाएंगे, जी, आप रो यह मत, कावर्मेंट स्कूल, लक्षमी, कल सुबह फिर जब इस स्कूल की वहन आएगी, सारे बच्चे उसके लिए भागेंगे, सब बच्चे मुश्कुरा रहे होंगे, स्कूल जाने के लिए खुश हो रहे होंगे, तब, जब पारवतिक पूछेगी कि मैं स्कूल क्यों नहीं जा रही हूँ, तो मैं क्या जवाब दूगा, शुल जाना, नौकरी मिलना, अगर यह सब पैसे वालों के लिए है, तो हम गर पैसा है तो पढ़ाई है लक्षमी अपनी बच्ची प्रिंस्बल के कमरे से सर जुकांकर बाहर आए थी नौ तुम नहीं देखा था कितनी उदास थी वो हमारे सामने ही हमारी बच्ची का अपमान हूँ लक्षमी जब पारवती बड़ी होकर हमसे सवाल पूछेगी कि मुझे आप लोगोंने क्यों नहीं पढ़ाया आप लोगोंने अपना फस्टीक से क्यों नहीं निभाया तो हम क्या जवाब देंगे लक्षमी बस हुआ लक्षमी बस हुआ तब सहर नहीं होता हमार का लक्षमी मुझे माफ कर देना आप क्या बोल रहे हैं मैं समझ गई हूँ मगर पारवती को अकेले चोड़कर मैं कैसे जाओ मुझसे नहीं होगा नहीं होगा बेटी सोचा परवती परवती सर मुझे दस हजार रुपय उधार दे दीजे चाहे तो आप उस पर ब्याज भी लगा लीजे मुझे मना मत कीजेगा सर क्या हुआ बेटा आपसे बात करते का मन हो रहा था हाँ बोलो बेटा मा से भी जादा प्यार करते हैं लेकिन इस देश में हम जैसे करीबों को जीने का कोई हक नहीं है बापा इस हालत में आपको छोड़ कर जाना हमें बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन हम मजबूर हैं पापा अगला चरह मिला तो मैं आप कहीं बेटा बनना चाहूंगा ऐसी बेकार बाती क्यों कर रहे हो बेटा चंदू हमें वाफ कर दीजिए बस अपना क्यान रखियेगा पापा चंदू चंदू हाटो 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 अरे बाबरे हाटो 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 यह सब क्या हो गया शर्णू बेटा यह तुने क्या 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 मुझे अखिला चोडगर क्यों चला गया अऔर बव्दक्राइब क्यों चला गया कर दो कर दो उस कुत्ते को देख रहे हो पैदा हो तो गया लेकिन खाने का कोई ठीकाना नहीं था लोगों का फैका हुआ खाता था कहीं चाओ नजर आती थी तो सोच आता था आज मर के हैं पैदा होने और मरने के बीच कोई पूछे उसने क्या पाया कुछ नहीं कल इसकुत्ते को कोई याद भी नहीं करेगा ऐसी है उसकी जिंदगी जिंदगी ऐसी नहीं होनी चाहिए मनुष्य का जो आउतार मिला है हमें उसका कोई मतलब होना चाहिए कोई लक्ष होना चाहिए मुझे मेरा लक्ष मिल गया मुझे मेरा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पूरे इंडिया को बताना होगा इसका एक ही रास्ता है मीडिया एक बड़ा प्रेस मीड करके हमें सबको बताना होगा लेकिन मैं एक साधारन इंसान हूं मेरी प्रेस मीड में आये का कौँ अवी एक वियाईपी फ्रेंड है मेरा जिसे मैं बहुत अच्छे से जानता हूं हमारे यहां के एड्यूकेशन से वह भी बहुत परिशान है अगर उसने तुम्हारा कॉंसेप्ट सुना तो लाइफ प्रेस मीड ज़रूर अरेंज करेगा सबको मेरा नमस्कार मैं इस देश का एक सामान या इंसान आपके सामने बात करने के लायक भी नहीं और नहीं मेरी इतनी हैसियत है पाँच दिन पहले कारपेंटर का काम करने वाला चंदू नाम का व्यक्ति अपने परिवार के साथ बहुत खुश था मगर आज उसका परिवार जिंदा नहीं है उसकी वज़े इस देश का एडूकेशन सिस्टम इस देश में 43% स्टूडेंट्स गौने पढ़ते हैं आजुनी के बारे में बात करने आपके सामने आहाँ हमारे देश की क्या स्थिती ऐ उसमें क्या है, क्या नहीं है ये सुचा जाए तो उसमें जो होना चाहिए वो होता ही नहीं नमबर वन पे होती है फैकल्टी, बचों को पढ़ाने वाले शिक्षक, अच्छी शिक्षा देने के लिए अच्छे शिक्षक का होना ज़रूरी है, मगर गवर्मेंट स्कूल में आप अच्छे शिक्षक की उमीद ही नहीं कर सकते, 25% टीचर स्कूल में आते ही नहीं, और के लिए फसिलिटीज का होना बहुत ज़रूरी होता है, हमारे देश के बहुत से स्कूल्स में धंग के क्लास्रूम्स भी नहीं, अभी भी बेड के नीचे या स्रणकों पे पढ़ाई होती है, और आश्चर की बात ये है कि बिहार और उडिस्सा जैसे राज्यों में ब्लैक की व्यवस्था नहीं है, और अगर हैं तो गंदे हैं, छोटे-छोटे बच्चे दिन में आठ घंटे स्कूल में ही रहते हैं, अगर स्कूल साफ नहीं रहेगा, तो बच्चे स्वस्थ कैसे रहेंगे, नमबर फॉर, मोटिवेशन, प्रोचसाहित करना, तुमसे ये तो होई सकता है, ठीक से प्रोचसाहित करने से, ना पढ़ने वदा बच्चा भी पढ़ने का प्रायत न कर सकता है, एंकरेज करने के लिए, हमारे देश के टीचर में सब रखी कमी है, अपने देश में राइट टो एड्यूकेशन के आइड के अनुसार, एट स्टनर तक एडूकेश अपने बच्चों को प्रायवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं, अगर यही हाल है, तो कौन से माबाप अपने बच्चे को गवर्मेंट स्कूल में पढ़ाने की हिम्मत करेंगे, लोग अपने बच्चों को प्रायवेट स्कूल में पढ़ाने की इच्छा रखते हैं, प्राय का आधा इस सागरवच्चों की फीस में चला गया तो आधे पैसे से घर कैसे चलेगा संसार की गती रुख जाएगी इसी तरको प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने की ताकत नहीं और गवर्मेंट स्कूल में पढ़ाने की इच्छा नहीं होंगी तो बहुत से परिवार मर्मर की जीर है इस समस्या का एज अ कॉमन मैं मेरे पास सल्यूशन है देश के हर प्राइवेट स्कूल को नैशनलाइज करना चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो इंडिया के सारे प्राइवेट स्कूल्स को बंद करना पड़ेगा मगर ऐसा करने से प्राइवेट स्कूल उन्हों उसको नुकसान नहीं होना चाहिए जितना उन्होंने खर्श किया है उतना गवर्मेंट उन्हें जुका दे और स्कूल्स को अपने कबजे में ले ले या स्कूल्स को लीस पर ले ले ये मुम्किन नहीं क्याने वालों को बता दो कि रोड का जब extension होता है तो extension के लिए जो जमीन ली जाती है उस जमीन का पैसा government उन मालिकों को देती है चाए वो खेती की जमीन ही क्यों ना हो अगर ये खलत नहीं है तो private school पर government का कबजा भी खलत नहीं है और मैं ये कोई नई बात नहीं कर रहा हूँ कई foreign countries में ये चीज हो चुकी है सिर्फ अमीरों के बच्चों को ही सही विद्या मिलेगी ये नहीं चलेगा आटो चलाने वाले का बच्चा हो या टाटा बिला का बच्चा हो सरकारी स्कूल में ही पढ़ाना चाहिए जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से कम नहीं होगा जब ये सब होगा तो हमारा देश कैसा होगा पता है पढ़ाई करने वालों की संख्या सौप रतिशत हो जाएगी चाहिड लेबर इंडिया से पूरी तरह खतम हो जाएगा कब हमारे देश के नेता लोग उसूल के साथ काम करेंगे एक निरोगी समाज का निर्मान होगा देश भक्ती की भावना हमें से हर एक इंडियन के दिल में उभर के आईगी बिद्या इस देश के बच्चे का जन्म सिद्ध अधिकार है उनसे वो छीन कर उनका अपमान करने का हक किसी को भी नहीं है मैं जानता हूँ इस दुनिया में सिर्फ दो पावर्स हैं एक तो स्टूडन्स और दूसरा मीडिया अगर मेरी बात आपको अच्छी लगी हो तो कृपया इस देश की जन्ता को बताईए मेरे लिए नहीं अपने देश के लिए जैन हमारे देश में जितने भी शिक्षण संस्थान है उनका राष्ट्रिय करण करने के लिए एक सामान्य इंसान जिसका नाम है अभिमन्यू उसने देश के सभी मीडिया के सामने अपनी राय जाहिर की है ये सिर्फ किसी एक राज्य की बात नहीं है अभिमन्यू की बातों को यू तो सभी लोगों ने पसंद किया है लेकिन इस पर सरकार की क्या प्रतिक्रिया होती है आईए देखते हैं दस परसेंट से ब्याज से पैसा लेकर मेहनत से फूल बेज कर बच्चे को बढ़ा रही उनके कहें मताबिक हुआ तो इंडिया पांक सालों में नंबर वन हो जाएगा सभी लोगों को शेक्षा सभी लोगों को पढ़ाई आसानी से मिलनी चाहिए कि अप्राइब को अभी लोगों को जाएगा अंधेरे जीवन में तू आया दीपक जलाने अंधेरे जीवन में तू आया दीपक जलाने विद्या ही नहीं रीत आया है तू चलाने बच्चों को दिखलाने पढ़ाई का सपना बताया जीवन ये अनमोल है कितना सब का सहारा रब है तू हमारा हम सब के लिए तू अमिट कर सा प्यारा अंधरे जिवन में तू आया दी तक जलाने विद्या ही नहीं रीत आया है तू चलाने मौल बड़ा, रोल बड़ा शिक्षका है मान और समान वहां वास जहाँ शिक्षका बद नसीब पढ़न सके अंघरीब पढ़न सके साहरा तुझसा न मिला मुसलिसी में विद्य का गुलाब यहां ना खिला गुलाब यहां ना खिला सरस्वजी भी मेरे घर का भूली रसता बनके मसिहारे आया है बस्ती में तू अंजरे जीवन में तू आया दीपक जलाने विद्या की नई रीत आया है तू चलाने सरस्वदी नमस्त अभ्यं वरदे खामरूर्विनी विद्यारं भंकरिश्यामी जिद्य भवतु में सदा अगा पारी रोशनी पे हपिया सब का विद्या से कुझ दूर रहे यहां कोई तब का क्यों घरीब नभाए शिक्षा क्यों घरीब नभाए शिक्षा हक है इसमें सब का विद्या रै बन कया बाजार प्यापार का अपने लिए लड़ने का हुनर सिख अब तू गलत को गलत बोलने कदम दिखा अब तू मेरे गरेबे कुछ भी नहीं बाते हैं सब नकली भरतमा का भविश्य ही है एक असली धनलो विद्या है जीवन का लक्ष सर्व परी छोड़ा मुश्किल किया आजान होता सच है यही एक दिया रोशनी करने के लिए है काफी रांती विद्या की दिल में भर लो अब साथी गंगा बहती है तो मिलती है कहीं जमना संगम होता सरस्वती का है संग जहां कि वो लोग क्यों मारने आते हैं उसकी वज़े तो पता चल गई अब आज यह लोग मुझे मारने आते हैं इसकी क्या वज़े हो सकती है मवाली मलिंगा मेरे बाप को तुने बॉम से उड़ाया था ना आज मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा कहां छुपा है रे तो कहां छुपा है यह बॉम ब्रास केसे है निकल लो यह से हां देखो वो जा रहा है पकड़ो पताने यार और कितने लोग मुझे मारने आए आए नार्याल इसका तो बैड लगी खराब है आपका वोला दोस्तों पेचा अब आपके दिखी इसी मैं छुप जाता हूं पेर फैलाओ अरे बाबरे कीलो की चपल क्यों देखका डर गए क्या रखो बहुत दुख रहा है बहुत दुख रहा है मननत मांगने में तो अच्छा लगता है पूरी करने में डर लग रहा है स्वामी जी यहां मेरा काम हो गया आपके यह बेजू क्या है यह कैसे मननत है बाबा पंड़ जी नीचे कीलो की चपल है उपर से आप शामुक बार्रे थोड़ा धीर मारी ना अरे बाब रहा है कुदली कोपाल आज में तुझे नहीं चड़ूंगा भाही रुक है है तुझे जानमाट है कुदली कोपाल पाई गुड़ इवनिग लेडिज और जेंटलमन अस प्रेसिदेंट आप ये कौन है ये किसी को भी नहीं पता था मगर आज के दिन सारा इंडिया उसी के बारे में बात कर रहा है गौश्मेंट स्कूल में ये गला था ये बोल दे तक तो ठीक था लेकिन प्राइवेट स्कूल्स को नश्रलाइज कर दो ये बोलने का हक उसे किस ने दिया उसे पूछने का हक है सिटी की प्राइम लोकेशन में मैंने बड़ी मुश्किल से पाँच एकर जमीन खरी दी है और उसमें दो बिल्डिंग्स बनवाई है अगर उसकी बात माली तो बहुत बरबाद हो जाओगा किसी भी स्थिति में प्राइवेट स्कूल ओनर्स को नुकसान नहीं होना चाहिए जो कुछ भी हमने इंवेस्ट किया है वो तो हमें गवर्मेंट वापस दे रही है तो ये हमारे फेबर में है ना अगर गवर्मेंट ने टेक ओवर किया तो आज का जो मार्केट रेट है वो हमें मिलेगा क्या गवर्मेंट वैलू ही मिलेगी 75 सालों से हम लोग स्कूल चला रहे हैं 1940 में मेरे दादा जी ने इसकी स्थापना कि थी 65 में मेरे पिता जी ने इसके जिम्मेदारी ली 87 में मैंने इसे टेक ओवर करके आगे बढ़ाया आगे मेरा बेटा इसे समालेगा इसे लीज पर दिया या गॉर्मेंट को सौप दिया तो हमारे बिजनेस का क्या वो भी तो यही कह रहा है ना एड्यूकेशन को बिजनेस मत बनाओ यह सब वर्काउट नहीं होगा है क्या है उसे गटर में डाल यहां भी मन्यू के घर लेकर जा वैसे भी वह हमारी समाधी बना रहा है फॉन रख यहां सर से च्छत हटने वाली है और उसे रेती सिमेंट की पड़ी है ओ जी ठीक है ठीक की लगती है हम लोग इतना पैनिक क्यों कर रहे हैं एक जोकर अगर प्रेस मीट में कुछ कहता है तो वैसा हो जाएगा क्या उसे ओल इंडिया से स्टुडेंट सपोर्ट कर रहे हैं स्टुडेंट की पावर का पता है आपको उन्होंने ठान लिया तो जो चाहेंगे वही करे इसके बारे में दिल्ली में एक मिनिस्टर पॉजिटिव बाते कर रहा है इतना काफी नहीं है क्या सर अपने फीस स्ट्रक्चर को हम बैलेंस कर लेंगे तो फिर इस मीटिंग का क्या फायदा कुछ भी बोलते हैं अरे आपको चल लगता है यह हो सकता है क्या मतलब क्या इश्वत देते हुए टीवी पर दिखा दियाना तो सब को जेल जाना पड़ेगा है क्या है रही है मीटिंग चल रही है मामा जल्दी कॉल करता हूं मेरे मामा मेले बन गये हैं पूछ रहे हैं क्या फैसला लिया है वो यह सब क्यूं पूछ रहे हैं अभी अभी उन्होंने स्कूल बना है वो भी हमारी तरह फसे हुए है इडियाट मुझे गाली दी तो आपको खुशी हो रही है अपनी सर्कार ने पहले से ही गरीब लोगों को 25 परसंट रिजर्वेशन दे रखा है बाकी की 75 परसंट सीट पर अगर अभी वन्यू टांग अड़ाएगा तो कैसे का को एक्सांपल मानकर हमने शिक्षा को बिजनेस बनाया है यही कह रहा है न वो अरे आप उसके रिप्रेजेंटेटिव नहीं इस एससोशेशन के मेंबर है इतनी देर से उसी के सपोर्ट में बोले जा रहा है आपको समझेना चाहिए कि आप क्या कह रहे है अध्यक्ष साहब हम तो बहुत छोटे-छोटे स्कूल चलाते हैं लेकिन आप लोग दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद में कई सारे स्कूल चलाते हैं आप हमारे अध्यक्ष हैं आप जो कहेंगे वो हमें मन्जूर होगा जरूरी यह है कि हमारा देश अच्छे से चलना चाहिए बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए इतना ही काफी है क्या है साइब सभी लोग उसी अभी मन्यू को ही सपोर्ट कर रहे हैं ऐसे कैसे चलेगा वे शुड्ड डू सम्टिंग ठाथ कि डू नो विक्रम ठाकोर नमस्ते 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 बर्ठिये यह मिश्टर रामनाथ करनाटक में लगभग दस पंद्र स्कूल चला रहे हैं यह और यह हैं हम जानत है इनका नाम कोटेश्वर राव है करनूल में इनका दस गोई स्कूल है कडपा में दुगो बड़ा ग्रेनाइट फैक्ट्री है सही है ना और यह है मुरली इनका चन्नई में 20 गोई स्कूल और 50 गोई पेट्रोल पंप है साथ में बेंसकार का शोरूम भी है इंटोडक्सन नहीं चाहिए होंबर्क चाहिए होंबर्क तुम सबहे लोग एक बहुत बड़ा मुसीबत में फस गये हो और उसका कारण कौन है यह हम अच्छी तरह जानते हैं जैसे आप लोग सोच रहे हो अगर वैसा ही हो गया न तो आप लोगन को बहुत नुक्सान होगा लगभग 25 करोड रुपया का जितना करोड खर्च हो जा जोड़ बताईए एकरा खातिर सॉलूशन ढूंड़ना एतना असान नहीं है उसे खाली मीडिया का सपोर्ट नहीं मिल रहा बलकि पबलिक का भी सपोर्ट मिल रहा है उसके बारे में मीडिया बहुते बात कर रही है उसे कम करना पड़ेगा लेकिन कैसे करेंगे अब इक काम हम पर छोड़ दीजिए यह है एशिया नेट नेट नेटवर्क की प्रस्तुती आप देख रहे हैं सुवार्ना नीव शिक्षन सची श्री राधा सोम शेखर जी के सहयोगी है मिस्टर श्री निवास जी और आज उनके फार्म हाउस में श्री निवास जी की लाश मिली है जो अंजान गुंडों की गोली का शिकार हो गए अभी-अभी समाचार मिला है कि आज शाम को छे बजे बैंगलूरू, च बढ़का दुरगटना है, एकरा में बहुत दे लोग मर गए, बता नहीं किस ने एकी टाइप चार जगए बाम फोर दिया, यह आप लोगन खातर किया, यह आप ने करवाया, हैसे कहें देख रहे हैं, लाइन को जब छोटी करनी होती है, तो उसके बगल में बढ़का लाइ करें, मिश्टर विक्रम, मतलब बॉम ब्लास्ट? हम, हम नहीं करवाया है, नहीं, नहीं, हम सबने मिलकर करवाया है, अभी मन्यू को अब सब भूल जाएगा, अब से लेकर 10-15 दिन तक बॉम ब्लास्ट का ही निउस होगा, उसके बारे में ही डिस्कॉसन चलेगा, समझ गए आज साम साथ वज़े टीवी देखेगा, अभी मन्यू का हाथ है, ऐसा शक किया जा रहा है, इसलिए उन्हें बहुत जल्द गिरफतार करने के संभावना है श्री निवासन हत्या केस में अभी मन्यू का हाथ पाया गया है, उन्हें गिरफतार किया जा रहा है जहां हत्या हुई उस जगह पर आप मौजूद थे, ये CCTV फूटेज में पता चला, इस विशे में आप क्या कहेंगे? मिनिस्टर के पियेश श्री निवास जी ने मुझे एड्यूकेशन के बारे में बात करने के लिए बुलाया था वहां जाने के बाद मुझसे का गया था कि एक अफ़ते बात करेंगे, बस इतना ही जानता हूँ अगर आरोपी को छोड़ दिया गया, वो सबूत मिटाने की कोशिश करेगा, इस बात को ध्यान में रखते हुए, ये अदालत आरोपी को कैद करके रखने का आदेश दे रही है एक्यूज़ इस डिमांडेड कोई अच्छा सा रिष्टा ढूंगता, इन्हें भी ये ही करना चाहिए दामाज जी, आप ऐसा क्यों करेंगे सर माफ कीजिए प्लीज, देखिए, आप बहुत अच्छे इंसान है आप जैसे परिवार में मुझे जैसा इंसान, मुझे माफ कर दीजिए खलत मत समझे, नंदिनी, मुझे भूल जा, दिल की कहराई से प्यार करके, अब मैं इस तरह की बातें क्यों कर रहा हूँ यही सोच रही हो न, जब राप पता नहीं हो, और रास्ते में अंधेरा हो, तो रुख जाना चाहिए तुम मेरे लिए त्याग करो, मैं तुम्हारे लिए त्याग करो, यह सब नहीं होना चाहिए, प्लीज इंसान का जन भगवान का दियावा वर्दान है, उस वर्दान को साया नहीं होना चाहिए कुछ दिनों में तुम मुझे भूल जाओगी और आगे बढ़ जाओगी, मुझे माफ कर दो, I'm really sorry, नंदिनी मुझे, मुझे भूल जाओ जाओगी सब कुछ हरेंज होगे है सर, कुछ और चाहिए तो बता दीजिएगा, मैनेज हो जाएगा, चलता हो सर अरे ये क्या, भगवान जैसे आपनी को जेल में डाल दिया ये ऐसा कैसे कर दिया इन लोगों ने? टीवी में देखा था बहुत, आपने बहुत अच्छी बात कही थी, ये क्या आपको भी अंदर कर दिया बहुत, भाई कौन है ये, तुपागल है क्या, कौन है पूछ रहा है, इन्होंने गरीबों के लिए आवाज उठाई है, बहुत ज़रा समल के रहिएगा, बगवान आ अगर वैसा हुआ, तो यकीन मनो, मेरी तरह मेरा बेटा कभी जेल में नहीं आएगा, आज मेरी ऐसी हालत गुदली गोपाल के वजए से, अगर मिल गया तो छोड़ूगा नहीं, आ रहा हुँ, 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 है, यहां किसे देखकर तु पोस दे रहा है, चल निचे जेल के गेट के सामने कदू काटकर कौन बेवकूफ इस मही ने विजय द रश्मी का त्योहार मना रहा है, आज हमारा भाई वह कौन शा भाई है भाई, से काटकर वगाई, इसकी वज़े से मेरी आज ऐसी हलत हुई है, एक बार छोड़ दिजे, मैं इसे अपना धातून बन उसके बाद आप चाहें तो मुझे पूरी जिन्दगी जेल के अंदर रख सकते हैं तू रुक चाहाँ, मैं करो रुक चाहाँ, मैं तुझे छोड़ू का निए क्या कर रहा हूं, सर, सर, सर मासटर, मासटर, आप भी इसे जेल में है? मासटर, मैंने ये सोच रखा था, कि मैं उसकी हालत खराब करऊगा, जब मैं अंदर आऊए लेकिन जैसे ही मैं अंदर आया, वो यहां से बाहर जाता मा नजर आया मास्टर मेरी मदद कीजिए मदद कीजिए उदर देखो वहां जो खाकी उनिफम पैन के खड़ा है न काउन वो वाच्मेन उसे जाकर 101 रुपए दे दो वो तुम्हें बाहर भेज देख सच उस गुदली गोपाल को उन्हों नहीं बाहर भेजा था है उससे तम्हें अभी बात देख सो एक रुपए लेकर बाहर छोड़ा था मैं तुम्हें उससे एक रुपए बढ़ा कर दूँगा मैं दिल्दार हूँ छोड़ो ना छोड़ भी दो है छोड़ो मुझे बोलो ए चल भाई के साथ पंजा लड़ा नहीं बाही ने जो का वा सुनने का कि अब जो भाई बाहर भाई हूँ भाई हुआ रप बाहर देख सब्सक्राइब अरद अन्यास कि अरथ रपानी दोलो प्रुपए अरथ रपानी दोलो ये लिजे भाई जी क्या हो रहे वहाँ पर चलो अपना अपना काम करो वो ठीक हो चुका है बहुत हो गई हीरोगीरी जा और किचेन में अपना काम खतम कर प्रसंदोनली जार किचेन काम कैसे बाई आहे में जाओ जाए जाए लाकाइ जाए स्थर्गीरी जा़ करना किचेने में जाए सेसिते डाऊने। कि अजिया पर रहे जाए से काम के लागईशवता करेंasis तुझे प्याज के जैसा काटूंगा और टमाटर के जैसा मसल दूंगा और यह उसी प्याज और टमाटर से तिरी चटनी बना कर रख देगा कान तो गया किन दुझे जब में झूए शूचे ज़र के जढ़ाई व्याज़। भूाँ यह दूए राई बना का तो का लूए हूँ कोली ओ सूए और टummy टूए हुख यहा वाई cloudy में प्या जूए यह जब में वूए हुख़ प्याज़। झाहँ नहंगे खूंस करम Mars झाहँई झाहँँ हुँँ फुझँ झाह हुआ शान्त बैठा हुआ था, बेकार छेडा तो करंट लगा ना, क्या जरुवत थी? कार्षड़कांक वाल करन्त भुआ क्यांट क्या अभडा नुआ क्या प्याल क्यां पुर्ण क्या प्याव क्या रस्थ युआ वाल यज विलिए को एक करते हैं झाल झाल आप यहां क्यों आए तुमने जो कहा था उस बारे में मैंने बहुत सोचा और सोचने के बाद तुम्हारी बात मुझे बिल्कुल सही लगी इसलिए मैंने अपनी बेटी के लिए अच्छा रिष्टा देखकर उसकी शादी तैय कर दी पहला काट तुम को दूँ इस बात के लि मुझे तुम्हें इस हालत में भी देखना पड़ेगा ऐसा मैंने सपने भी भी नहीं सोचा था जिससे मैं शादी करने चाह रही हूँ वो मुझे अच्छे से जानता है वो अच्छा इंसान है जिकरी होल्डर है पुलिस ओफिसर बनने की इच्छा थे उसकी कमांडों की ट्रेनिंग भी पूरी की है उसने रिश्वत देकर वो जॉब नहीं पाना चाहता इसलिए कम्प्यूटर हार्डवेर का काम करके अपने जिंदगी गुजार रहा है ये काम करने के अलावा वो बच्चों को फ्री में कराटे भी सिखाता है इस समाज को आगे बढ़ाने के लिए वो किसे भी हद तक जा सकता है उसका इस दुनिया में कोई नहीं है सिर्फ मैं ही हूँ ऐसे इंसान को भूल कर मैं कैसे खुशी से जी सकती हूँ मुझसे नहीं हो पाएगा जब तुम ने मुझे खुद को भूलने को कहा तब मैंने तुम्हारी आखों में दर्द पढ़ लिया था क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती क्या कहते हो कोट पर्मिशन, फॉर्मैलिटीज सब पूरी हो चुकी है अब ही ये शादी हो जानी चाहिए अगर नहीं हुई तो कल तुम अगर चाहो भी तो मुझसे नहीं मिल पाओगे हलो, आप जैसा सोच रहे हैं वैसा है नहीं अभी मन्यू को खतम करना असान नहीं है थोड़ा इंतजार करना होगा सही मौका मिलते ही काम पूरा हो जाएगा भाई यो रहे, शाना बनता है मैंने क्या किया जो काम बोला तो वह क्यों नहीं किया भाई, कल ही तो सारी जाडू मारकर पानी से धोकरवा रंगोली बनाई थी बेवकूप, जाभी एक गिलास में नेम्बू का शर्बत लेकिया दे, चलाट रहे चिम्पांजी की अवलाद नहीं, इस जेल में नीबू नहीं है नहीं है, नहीं है, नहीं है मेरे को ना बोलता है तेरी तब नीबू ढूंड रहा और मिर्ची मिल रही, क्या हो रहा है नीबू मिल गया, है बगवान अरे बाबरे, उंगली ए बीमार मुर्गे, तू यहां क्या कर रहा है वो चिम्पैंजी की अवलाद है ना मुझे उसके लिए नीबू का शर्वत लेकर जाना है अगर मा उसके लिए नीबू शर्वत नहीं लेकर गया तो मेरा गला काट कर मेरा खुन पी जाएगा यही है तुम्हारी टेंशन तो फिर तुम यह नीबू ले लो इसमें से रस निकाल लो और इसे वापस यही रख दो है बहुत बहुत शुक्रिया यार अरी इतना गाडा क्यों नहीं कर ला यह यह ले भाई वापस फिट कर ले चिम्पैंजी की अलाद ले पी ले शर्मत है पी गया अर्ण विस्की दोनों को मिक्स क्या तो जो टेस्ट आता है वह सही था अपनी उंगली से जादू दिखाने वाले बहुत बढ़े कला कार होतं मुझे पता है कि मेरी उंगलियों ने क्या जादू किया था अबशाया एक और लेकिया सेन टेस्ट रोना चाहिए जा जाके लेवा नहीं हो सकता नहीं हो सकता क्योडाश क्यों नहीं हो सकता क्या हो गया? सर, सी बी आई वाले आये हैं, सवाल पर सवाल पूछे जा रहे हैं सर सर, अभी मन्यू बेसिकली बहुत ही एबनॉर्मल है दो दिन पहले उसने एक कैदी को बहुत बुरी तरीके से पीटा है मैंने पूछा क्यों मारा है, तो उसने मुझ पर ही हाथ उठा दिया सर वो वाकई एबनॉर्मल है सर कोई और रास्ता ही नहीं था, इसलिए मजबूरन हमें उसे अलग बैरक में रखना पड़ा बारा तारिख की रात को अचानक से कैदियों में से कोई जोर-जोर से चिल्लाने लगा सर उधर चाकर थे था तो कैदी लोग हमारे हेट कॉंस्टेबल को मार कर उसके पास चावी लेकर सभी सेल्स को ओपन कर रहे थे सर बहुत हंगामा हुआ था सर फिर कमिशनेर को मैंने फोन किया उन्होंने मुझे फाइरिंग का ओडर दिया फिर भी सिचुएशन कंट्रोल में नहीं आ रहे थी सर बांद कर रखा था इसलिए अभी मन्यू को भागने का मौका नहीं मिला सर अभी जो मैंने आपको बताया उसका स्टेट्मेंट बना कर कमिशनर के ओफिस में भेज दिया है यह रही उसकी कॉपी मैं कुछ समझ नहीं पा रहा पढ़े लिखे होते तब तो कुछ समझ पाते मुहरत कितने बजे का है आज रात साड़े आठ बजे का जगणा शुरू हुआ स्टोर रूम को आग लगा दी गई दो कॉंस्टिबल को मार दिया चार कैदी लोगों को भी बहुत मारा साब प्लाइन के हिसाब से हो रहा है सिर्फ तुम्हारा एपिसोड बैलेंस है हुआ हुआ है हुआ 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 ह खुआ खुआ और विंट से इंट पर बड़े पाँ लुआ अजिए जुआ। अज़ है भाल है। एविदेन्स ना मिले इसलिए तुझे पेट्रोल डाल कर जलाने वाले थे मा आप मेरी शकल भी नहीं देखना चाती ये मैं अच्छी तरसे जानता हूँ मगर आज मैं आपके सामने एक नया इंसान बनकर आया हूँ पहले भी मैं कई बार जेल जा चुका हूँ जेल में कई कैदी रहते हैं और उस सब ही कैदी कोई न कोई गल्टी करके ही वहां आते हैं मगर उनमे एक कैदी था जो सिर्फ देश की सलामती चाहता है USकी अच्छा ही चाहता है पता नहीं उस बेचारे को ओं क्यों जेल में डाल दिया वहां उसकी हत्या करने की भी कुशिश की गई मैं उस कैदी को दूर से ही वाच करता रहा एक इंसान को कैसे जीना चाहिए मैंने उसे ही सिखाय है मा तब मैंने सुचा हमारे जैसे सौ साल जीनी से अच्छा है कि उसके जैसा सिर्फ एक दिन जीया जाए इसलिए अपने इतने सारे पापों का प्रैशित करने के लिए मैंने उसे बचाया वो जो भी लड़ाई लड़ रहा है उसमें मुझसे जो कुछ भी बन पड़े जितना भी बन पड़े मैं वो करने को तयार हूँ मा मा तुम्हारे इस बेटी की इस नई जिन्दगी की वज़ा वही इंसान है मा इस देश के एजुकेशन सिस्टम के लिए तुम जो कॉंसेट सामने लेकर आये हो उसे सबने बहुत पसंद किया है जैसा तुमने सोचा था वैसा ही हुआ हर एक प्राइवेट स्कूल का ओनर करोड़ों रुपे के नुकसान के डर से सहमा हुआ था और इसी वज़े से तुम उन सब के दुश्मन बन गए वो नहीं चाहते थे कि तुम जिन्दा रहो इसलिए तुम्हें जील में डाल दिया गया तुम्हें खत्म करने की कोशिश की गई बनाया था विक्रम ठाकूनी और उस प्लैन को अंजाम देने वाने थे प्राइवेट स्कूल ओनर्स ओनाया वाने प्राइवेट ए मिलब ए बनाया बनाया था बनाया और टाइवेट से लाव है केंजर कामुला थ्रेञ नाउ्टनलम द्री निटरूSilटो करेंजर्थ संध्या, चुटिंग बप्ष इंपिरियल कोलेज अफ लंडन भारत, उनिवर्सिटी अफ एदिनबर्ग मैं जो कहता हूं वह तुम लोग सुनोगे तो तुमारे लिए अच्छा होगा मैंने तुम लोगों को किड्नाप कियों किया है, यह वक्त आने पर बता दूंगा अगर मेरी हर बात को सुनोगे, युट बी सेफ, रेलाक्स उसने हम सब को टागेट किया है तो उसको एडिकेशन इंस्टिटिशन चलाने वालों में से ही किसी ना किसी से लिंक होगा सिम्रन, हाँ, यू टॉक तो यो डैन, मैं नजार रखता हूँ, कोई आएगा तो बता दो किसी ने बंद किया हूँ, किटनाप करके किसी ने रूम में बंद किया हूँ, किटनाप हुए सारे बच्चों के फादर्स भी आप ही की तरह, एडिकेशन इंस्टिटिशन चलाते हैं, डैडि, साथ लोग है का, कनफर नहीं बहु सकता, सिम्रन का फोन आया है, वो कह रही है कि उसमें, तो सम्थिंग, सेंटर जेल में फोन लगाई है, कैदी नंबर तेईज, अभी मन्नी का फोटो जल्दी से स्कैन करके मंगाई है, और किसी को बताया का, नहीं, अभी तुमारी बेटी नहीं पर है, उसका इमेल आइडी का है, वोट इमेल आइडी, सिम्रन 21 at the date of gmail.com, सिम्रन 21 at gmail.com, फोटो आया का देखो तो, फोटो आची का है सिसमेल आइडी पर फोटो भेजो, ओके सिर, बीटिया को मेल चेक करने को बोलो, जिएक युर मेल, यस दाद, ही तवान, तो ब अब बात फोन की ए, का बात मुझे पूरा विश्वास है, जो बत में आपको बताऊंगा, उससे आप खुश हो जाएंगे, और इट्स बेरी स्पेशल फोटो यू, जैसा आमने सोचा था वैसा ही हो रहा है, गड़, वो कितनी जो गया है, साथ, नॉट वेस्ट लंडन में तुम्हारे कैस्टराउस में उनहें सैफली रखा गय कैया है, सही बखत पर तुन्हें सब कुछ बता तिया, तुम्हें जो मिलना है वो तुम को जरूर मिलेगा, थाकिय था क्या तुम अपने मामा की बेटी की शादी में अपने काउं जाने वाली हो फिर बापेस कब आ रहे हो थोड़ा संबल कर जाना आइ लव यू आइ लव यू टू ओके ओके तुम कब बापस आ रहे हो जब तुम कहो आज ही अभी लगता है मेरी बीवी को मुझे किस करने की बहुत इच्छा हो जो बैठो शर्म आ रहे हैं मुझे अब बात में बात करता हूं आइ अब बात मुझे का ने को जो प्रूप्त आप्रवाणी देश्ट को आइ आइ प्रूप्ता व करता है एंप्राइटेश्ट को यू आइ ने काँ पर छुपाया है यह लागता आइटेश्ट को अबादागा किसी को पता है क्या नहीं पता जब उस दिन मैंने फोन किया था तब तुमने फोन का स्पीकर राउन रखा था क्या हां क्यों उस वक्त तुम्हारे साथ कौन था मेरा पीए जॉर्ज इस वक्त हो कहा है पसनल काम से मुंबई गया है वह कितने सालों से तुम्हारे साथ काम कर र अरेंच करता हूँ, बट बी केरफूल, स्टुडेंट्स कि जिन्दगी बहुत जरूरी है, तुम उनकी फिकर मत करो, उन्हें बचाने के लिए मैं अपनी चान तक ते दूंगा, इस माइ प्रामिस आलो सर, अच्छी स्टूरें वाफादारी दिखाया तुम्हारा शेयर तुमको मिल जाएगा बच्चे लोगों को जिन्दा देखना चाहते हो तो 300 करोड दो पैसे कहां भेजने इसकी डीटेल में तुम्हें बाद में बताऊंगा तुम्हारा अपना अभी मन्यों करो राजा करो करो अभी मन्यों 300 करोड रुपे का डिमंट कर रहा है हम जो कह रहे हैं उससे आप लोग ध्यान से सुनिये उससे पैसा नहीं देंगे बच्चा लोगन के जिंद्गी खत्रे में पड़ जाएगी आप लोग इतना सोच काहें रहे हैं अगर बच्चों से जादा प्यारा पैसा है तो पैसा हम दे देते हैं कि आप दूरेज दा मनी अभी मन्यों आपके बारे में मैं जानता हूं प्लीज सिट डॉन मुझे ठीक ग्यारा बजे इस एड्रेस के सैटलाइट का लाइफ फुटेज चाहिए डेटा सेंटर से हैक करके दो वो लोग कहां जा रहे हैं वो लोग एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में जा रहे हैं वहां सीसी टीवी कैमराज नहीं होंगे तो वो कहां है जानना मुश्किल होगा अभी से ठीक पांच मिनिट पहले ठीक ग्यारा बजे टाइम शिफ्ट टेकनालोजी यूज करके सकते हो अजयर करना गर्ण करें नमबर नुट बार बैंन नमबर पी शेवफफ नाय इस वन का ओनर है मिर्स्टर शिवा येस नमबर नाइंटी लेश्रोड वार्व की वार्व नियुट है? क्वेश्ट के चीवड लिस प्लिस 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 प्लिस्ट वार्म ने और गाल रहत वार्वार्व झाल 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 जब मैं उसे चेस कर रहा था, तब वो किसी को फोन करने की कोशिश कर रहा था इस फोन का लास डायल नंबर अगर तुम निकाल सको, I can easily pin him down मरने से पहले उसने जिस नंबर पे फोन किया था, वो यही है, और यह रहा, उसका मोबाइल फोन it's in working condition, इससे पूरी कुंडली निकाल लूंगा जित्षा खांचेल कोशोपिश से निकाली है मैसिपार माइब को क्या हो पत्रिटोव है सब्स्क्राइब पार उनक फॉर विशे इस पार छeÁiverso रिएड पत्ती मुझेम्र सपोर्ट y Jewish से आप लए लिए शेमिग यह शूर अगर उसका मोबाइल ओन रहा देना एक फॉलो एं त्रू सैटलाइट कीप दिस ट्रांस्मिटर अगर हो सके तो उसके कार में लगा देना अगर हो सके तो उसके कार में लगा देना I can see him कर दो कार देना विंग कर दो यूर यूर कर दो कर दो यूर कर दो यूर मुझे इसा लगता है के उसे हम पर शक हो गया है एम, दू आन थिंग, तुम उसे ट्रैक करके मुझे काइट करो मैं उसे एक किलो मेंटर के फासले से फालो करूगा यह बता अब में उसे किता दूर हूँ ही इस इसाओ बॉंड ऑफ एमॉन हाइवे नियर जंक्शन अफ सेख मुविंग तूर्स वेमली और एक्षाटली 1.5 किलोमेटर्स बहाइद इंग और राइड सर ल्यूटिन के पास एक गैस्टेशन पर यह कार जाकर रुख गई ओके कर दूर्स परेशन आप रचाटली 1.5 कि अविड़ ज़िए ऐसेधार्स प्राइड इसटडिक निए लूटियू आप जहां पर है उससे पांट्सों मीटर की दूरी परुस्टेश ऑपनी कार पाकी है तुम पांच मेट के लिए नियुक, मैं भी आप वोट नेक्स्ट वो कार में किसी के साथ बात कर रहा था क्या हाँ वो किसी से कह रहा था कि वो पंदरा मिनिट में उसके पास पहच जाएगा के अनड़ किलुमेटर पर आप 50-25 ओके यहां से 25 किलो मेट्र के रेडियस में कोई अन्यूसेबल जगे है तुँ जड़ा देखो ओके गलो यहां जए थीक 20 किलोमिटर दूर ये जंकियार है धैठ माइट बीडाँ ब उख गैड में दूरूट कम आण हो और राइब कर दो कर दो कर दो करें कर दो करें प्राजफ प्राजब पριριδ awareness प्राजब प्राजब िंग इसके प grass फ्राजब कि अद्टेर से तुपनाओ। कि अपक्राइब नह प्लाद प्लाद रग्लाद प्लाद राट राट प्लाव को अप्लाद नह प्लाद रख़गा? प्रants्ativa सेखस्य नेया थरी भी आप पाँ क्रिड़ους पाँ अगुग। वटिस फटे टेल ग्थ öड्फ प्यौ्ण अुड्ख बस्ट प्यों बस्टख़ घंच व॥्बर ग॥्बर अथे वês कर दो कर दो कर दो कर दो the कि तुम रुख क्यों गए चलो शूट करो इतने लोगों को तो मारी चुके हो हमें भी बार दो ऐसे डर में जीने से तो अच्छा है कि हम मर जाए चलाओ गोली कि तुम पैसो के लिए कर रहा है शरम ने आती पैसो के लिए अपने जमीर को बेच दिया तुम्हें पैसे ही चाहिए ना कितने चाहिए बताओ मैं अपने पापा को फोन करके मंगा लेती हूँ इंडियन हो और टेरिरिस जयसा काम कर रहे हो इस तरह से पैसे कमा कर तुम खाना कैसे खा सकते हो तुम टेरिरिस क्यों बने येश्ट आयम अ टेरिरिस्ट देश में हर प्राइवेट स्कूल को नैशनलाइज करना है आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं और मैंने आपको टेरिरिस कहके बुलाया मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं सच कहता हूं सर यू आर ट्रू इंडियन मुझे मुझे आप पर गर्व है सर हमारे देश के गरीब स्टूडेंस के लिए हम कुछ भी करने के लिए तयार है सर विया विद यू सर आपकी इच्छा पुरी करने के लिए क्या करना होगा सर आपसे ये सपना सिर्फ आपका नहीं है सर हम सबका है एवरी इंडियन सिटिजन का सर इतने दिनों तक सिर्फ और सिर्फ मैं अकेला लड़ता रहा अभी मेरी ताकत बढ़ गई क्यूंकि तुम लोग मिले हो जीत सिर्फ हमारी होगी जय हिंद हाई डाडि इस मी तुमें कुछ हवा तुने कुछ नहीं हुआ पापा मैं एक दम ठीक हूँ पर कहा पर हो तुम लोग एयरपोर्ट के पास ही एक गेस्टावस से बात कर रहा हूं पापा कब आरहे हो बैटा बहुत ही जल्द आ रहे है पापा वहां से कैसे भागे है हम झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मेरे दिल में ना यू बेकरारी भरो अपने रोमांस से ना रोमांचित करो तो ना जाओ तुझ में यू ना क्रीजी करो साजना, सुन लोना, सुन लोना, साजना जब से है तुझे देखा, दिल दालत, दिल हारा तुझे मिलके जाने जा, बन गया मैं बन जारा ना मेरे तारिफों पे तारिफ करो जल्द बाजी में ना हदे बार करो बुड़ सबर करो, ना बे सबर रहो ना जुक को मर में हम से, तुम ना मन मानी करो मानो ना मेरी इंतिजा, संदो ना ओने साजना तु शकी का दरिया, तु मस्ती का जरिया सांसों का सांसों से होने देश किया बता कौन है तू, बता कौन है तू मेरी दिल में मचा रहा चल तू अखो में नशा करति ल्राइब I know कि आपकी शादी हो चुकी है और मुझे यह सब नहीं कहना जाहिए बट, I think I'm falling in love with you Sit down, sit down मुझे भी तुम बहुत पसंद हो बट, एक फ्रेंड की तरह क्यूंके मैंने तुम्हारे अंदर positive attitude देखा है तुम्हारे अंदर मेरे लिए जो feelings है वो मेरे लिए नहीं बलकि मेरे काम की वज़ा से है तुम्हें मेरे कुछ qualities अच्छी लगी जिसके लिए हम दोस्त बन सकते हैं यह positive है तुम जहां भी रहो जब भी चाहो I'll be there for you Friends Friends I'm sorry sir A guy kidnapped the students He looks like an Indian Zee, हमारे बच्चों को किटनाप करके आप ही मन्नी उनके साथ इंडिया आ रहा है मेरी बेटी ने फोन करके मुझे बताया आप सच बोल रहे हैं का? सच बोल रहा हूं वा आ रहा है Students को लेकर आ रहा है Parents से मिलवा देगा सब मिल जाएंगे और वो अच्छा बन जाएगा लेकिन आप बरबाद हो जाईएगा उनक अभी मन्नी से बचने के लिए आप के पास आये थे Asking help आपने का किया? यहां ब्लास्ट हूं आप ब्लास्ट करके बहुतों को मरवा दिया आप एकदम में बेवकूफ हैं आप ऐसा करेंगे कोई सपने में भी नहीं सोचा था अगर उनलोग गलती से भी मुझ खोल दिये ना तो आप खलास्ट अगर अभी मन्यू खतम हो गया तो आप बिल्कुल सेफ अभी मन्यू का जेतना विरिष्टेदार है सब को पकड़कर ले आओ सिंगापूर से आपके लिए फोन आ है कि वगे यहां तो आपके लोहां ज़्यके देआ कि प्रूदी आलो हालो घ्लासरो तुड्यके प्रक्राव करते हैं तो आपके लिए तो आपके में हम जाने को आपके पार ने बोग्याओ कर आ जाना नहीं लाए तो अभी अभी क्या हुआ तुम्हें इन्हों ने मुझे पकड़ लिया है मुझे बचा लो अभी चल्दी आ जाओ जगावा तो पता है ना झाल्दी आ जाओब। झाल्दी आ जाना झाल्दी आ जाओवा सर्फ लोगा तंगब। झाल्दी आ जाओब। बेकरम ठाकूर इस्टूडेंट्स कहा हैं? एई यह नहीं बताएगा बहुते गुसा में हैं तुम जाके उन लोगन को ढूंडो तुम उन इस्टूडेंट्स के खातिर तीन सो करोर रुपया मांगोगे पैरेंट्स दे देंगे जब तुम्हें पैसा मिल जाएगा तब हमारे आदमी स्टूडेंट्स को मार देगा और हम तुमको गुसा में मार देंगे और उसके बाद उन तीन सो करोर सिक्रेटली ट्रांसफर हो जाएगा हमरे अकाउंट में गेम फीनिस के अकाउंट्स अकाउंट्स खरतोंके पहोचे दयाओं में अनonalनalter हाओं है औरतोंके घाओं अ औरतोंके पाओं हाव... जहाओंव friedो में वेरे लोम.. मैं पहने आझे हो इसका प्यनि finding कर दो... झाल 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 कितने पेकुनाहों को बाम ब्लास्ट करके उडाया यह उस जे दे वहत सारे खरीब स्टूडेंस का भविश्य बर्बाद किया है तेश के साथ चो तूने खत्ता रिखी, यह उसके लिए, अच्छ विक्रम ठाकुर और अभिमन्यू के जगडे में, विक्रम ठाकुर की मौत हो गई, और अनफॉर्चनेटली, वहां पर बॉम ब्लास्ट हुआ, उसमें वैन के चित्रिड़े उड़ गए, उस वैन में और कोई नहीं, हमारे और आपके बच्चे थे, बगरावी मन्यू बच्च गया हुआ, बच्चों को प्यरहमी से मार दिया ना तुने हमारे उपपर का गुस्सा हमारे बच्चों की बली चड़ा कर उता रहा तुने अगर तु अभी हमसे सव करोर भी मांगेगा ना तो अभी हम तुझे देने के लिए तेयार है लेकिन क्या तो हमारे बच्चे हमें लोटा सकता है बोल बोल कमी ने तुम्हारे मुझे यही बात सुनने का मुझे इंतसार था सौ करोड दो के अपने बेटे को वापस लाने के मैं भी वही कह रहा हूं इस देश में फीज नहीं भर पाने के कारण अपनी जान देने वाले परिवार मैं वाई सौकरण तुम्हें देता हूं क्या तुम उन्हें फिर से जिन्दा कर सकते हो सब की जान एक जैसी होती है उसकी इस्जत करना सीखो चाहे वो गरीब हो या फिर अमीर हो आज अपने बच्चों की जान गई तो मरने मारने पर उतारो हो गए कलेज अफट गया है ना आखोंसे आसू बहने लगे उचे मेलों में रहकर नीचर रहने वाले अखरीबों का दर्द महसूस नहीं कर पाते अब लगी कलेजे पे है जैसे ही हम लोग वहां पहुँचेंगे मेरा आदमी वहां आ जाएगा तब ही तुम सब उसमें शिफ्ट हो जाना ओके गड़ लाव जैड़ी वही रूख जाएए आप गलत सोच रहे हैं इन्होंने हमें पैसन के लिए किटनेप नहीं किया था हमें इसलिए किटनेप किया ताकि आप लोगों को एक बात समझा सके आज हम सब जिन्दा हैं तुसे फिन की वज़ा से और आज भी आप इन्हीं चोट पहुंचा रहे हैं मेरे पापा इंडिया में एक बड़ा एजुकेशन इंस्टिट चला रहे हैं ऐसा सोच कर मैं हमेशा प्राउट फिल करता था लेकिन आज मुझे घरणा हो रही है मेरे लिए इतना खर्च करके लंडिन उनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हो यह सोच के मैं बहुत प्राउड फिल करता था यह कोई रेलवे का कंपार्टमेंट नहीं है पापा हम जिस बगवान को मानते हैं कृष्णा और सुदामा की तरह हमें एक ही गुरु से सिक्षा लेनी चाहिए मगर आपके इसाब से अमीर बच्चों के लिए कॉन्वेंट है और गरीब बच्चों के लिए गवर्मेंट स्कूल इन मासूम बच्चों में आप ऐसा बेदबाओ क्यों करते हैं पटाकों की फैक्टरी में होने वाली दुरगटनाओं में बेचारे मासूम से बेकसूर बच्चे मारे जाते हैं उन बच्चों की मौत के जिम्मेदार आप लोग हैं अगर उन्हें भी पढ़ने का मौका मिलता तो क्या वो इस तरह वहां काम करते पापा इनकी एक ही सब्सक्राइशन दीजिए उतना ही काफी है सरकार याने की भगवान आम इंसान को दर्शन कैसे दे सकते हैं जब आप जैसे पुजारी दर्शन मिलने से पहले ही दर्वाजा बंद कर देते हैं आप अगर कौपरेट करेंगे तो सरकार को भी मजबूरन मदद करनी ही होगी न आखिर मैं बस इतना ही कहना चाता हूँ मैं माबाप के करम चाहे जैसे भी हो अच्छे हो या बुरे हो उनके बच्चों को तो उसका फल मिलता ही है आपने तो बहुत संपति बना ली पर इसे बनाने के लिए जो पाप आपने किये उसका पश्चात आप आपकी साथ-साथ हम अभी मन्यू तुम जीत गए अभी मन्यू मैच्यूरूटी कभी उम्र से नहीं बुद्धी से होती है तुमने ये प्रूफ कर दिया अभी मन्यू हमें अपनी गलती का गलती का एसास हो गया है तुम्हारी योजना को सफल करने की जिम्यदारी अब हमारी है इन्डिया आसोसीशन मेंबर्स को कन्विंस करने के जिम्मेदारी मेरी होगी और केस को हैंडल करना मेरी जिम्मेदारी है अंकल उसके लिए सिर्फ पैसा ही नहीं इंडिया के हर एक स्टूडेंट का सपोर्ट भी चाहिए हम अगर एक वेबसाइट बना कर इनके कॉंसेप्ट को लॉंच करें तो इंडिया के हर एक स्टूडेंट के साथ साथ करोडों लोगों से पसंद करेंगे तब ही ये प्रेजिडेंट तक पहुंचेगा फिर तो सक्सेस कन्फरम समझो और वेबसाइट का नाम हम फ्यूचर इंडिया रखेंगे हां इस वक्त की ब्रेकिंग निउस यह है कि शिक्षन संस्था को नैशनलाइज करने के डिमांड करने वाले अभिमन्यू का सभी स्टूडेंट साथ दे रहे हैं उनकी डिमान को पूरा करने के लिए सभी स्टूडेंस आज डेली में अपनी ताकत का प्रदक्षन करते हुए अपनी मांग को सरकार से मनवाने का प्रयास कर रहे हैं मिश्टर अभीमन्यू के द्वारा इंट्रड्यूस किये गए इस कॉंसेप्ट को फ्यूचर इंडिया नाम के वेबसाइट पे हम प्रेजेंट कर रहे हैं इसके लिए इंडिया के हर एक स्टूडेंट का सपोर्ट हमें चाहिए होगा अगर ये वेबसाइट काम्याब हुई तो सेंट्रल मिनिस्ट्री के सेक्रिट्री ने इस कॉंसेप्ट को आगे बढ़ाने का वादा किया है तो आईए और हमारे इस सपने को साकार कीजे हम हमेशा आपस में ही लड़ते जगड़ते रहते हैं लेकिन अभी मन्यू हमारे लिए लड़ रहा है तो हमें उसका साथ देना चाहिए चलो चलते हैं अरे ये लोग ऐसे क्यों जा रहे हैं कहीं पार्टी की मीटिंग है क्या मीटिंग मीटिंग नहीं है सब अभी मन्यू को देखने जा रहे हैं यह सब क्या है जैसा उसने कहा था वैसा सजमुश हो जाएगा क्या अगर भरोसा रखोगे तो जरूर होगा इधर उदर भटकने वाला भवरा भी फोलों की सुगंद के लिए उड़ता रहता है उसका क्या है मत भूलो कितने स्वतनतता से नानियों ने अपनी कुर्बानियां दी कितने मवाप ने अपने शहीद हुए बच्चों की अर्थियां उठाई ये लोग यहाँ पर बिरियानी खाने के लालत से नहीं जा रहे हैं अपरश्मेन के बच्चों को अच्छी पढ़ाई मिले इसलिए जा रहे हैं सोच बदलो तब ही कुछ होगा है चलो हाँ हाँ चलो है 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 पाइ है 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 पूरा देश तुम्हारे साथ है। पूरा देश तुम्हारे साथ है। कर दूरा देश तुम्हारे साथ है। कि अधार चुछाये ज़्रश तुम्हारे साथ है। अधार है। कि अधार आए यह आए यह अधार बंके दिखाऊंगा। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल